नमस्कार। जानेंगे कि इस कारोबारी सप्ताह में नॉन एग्री कमोडिटीज़ यानी gold, silver, basemetals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुख देखने मिलेगा। आ, तो आ, इससे पहले कि हम आ, जो लेवल्स हैं उसकी चर्चा करें या ट्रेंड की चर्चा करें, जो माहौल है वो जानना ज़रूरी है। रूस और यूक्रेन के बीच जो लड़ाई है वो एस्केलेट हो रही है, यानी चीज़ें और गंभीर हो रही हैं। हालाँकि बातचीत जारी है लेकिन उस बातचीत का कुछ हल निकल के नहीं आ रहा है फ़िलहाल। और रशिया की तरफ से जो अग्रेशन है या फिर जो अटैक है वो और सीवियर हो रहा है या और तीव्र हो रहा है। और इसके चलते हमने जो डायरेक्टली रशिया के आ, से लिंक्ड कमोडिटीज़ हैं, चाहे वो basemetals में निकल हो या एल्यूमिनियम हो या फिर कच्चा तेल हो और नेचुरल गैस हो, इन सारे कमोडिटीज़ का रशिया जो है एक बड़ा सप्लायर है या एक बड़ा एक्सपोर्टर है। इसके चलते जो इम्पैक्ट है वो आ रहा है। इसलिए यही मैं कहना चाहूँगा कि जो तेज़ी है उसे अंडर एस्टिमेट न किया जाए। अगर सेलिंग पोजीशन बनाई भी जा रही है तो रिस्क मैनेजमेंट के तौर पर स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रख के बनाई जाए आ, तो बेहतर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर आ, इस तेज़ी को अंडर एस्टिमेट करना या ये सोचना कि जो तेज़ी है ये शॉर्ट लिव्ड है और काफ़ी जल्द प्राइसेस जो हैं दोबारा नीचे आ जाएंगी, ये एक शायद गलत सोच हो सकती है। क्योंकि जो वॉर का माहौल है यूरोप में सत्तर से अस्सी सालों के बाद हमने देखा है, वर्ल्ड वॉर टू के बाद में पहली बार यूरोप में इतना बड़ा स्केल का वॉर हो रहा है, क्योंकि रूस और यूक्रेन दोनों ही बड़े देश हैं यूरोप पे। और अगर ऐसा कुछ होता है और तो उसका जो इम्प्लीकेशन है, जो उसके जो जो रिज़ल्ट हो सकते हैं वो काफ़ी ड्रामेटिक हो सकते हैं, क्योंकि रूस और यूक्रेन दोनों ही कमोडिटीज़ के बड़े सप्लायर हैं। हमने एग्री कमोडिटीज़ में भी देखा कि वीट के प्राइसेस काफ़ी बढ़ गए हैं, तो क्योंकि रशिया और यूक्रेन दोनों ही वीट के काफ़ी बड़े सप्लायर हैं। तो इस बैकड्रॉप में हम इंडिविजुअल काउंटर्स का व्यू लेंगे। हम ये देखेंगे कि gold और silver में क्या रुझान दिख रहा है। तो उम्मीद के अनुसार हमने देखा कि gold में बावन हज़ार पाँच सौ के जो लक्ष्य डिस्कस हुए थे पिछले हफ्तों में वो हासिल हुए हैं। उन्नीस सौ तिहत्तर डॉलर के आसपास स्पॉट gold ने क्लोजिंग दी है। उन्नीस सौ डॉलर के नीचे फिसल गया था बाज़ार, लेकिन जैसे हमने चर्चा की थी कि क्लोजिंग उन्नीस सौ दस के ऊपर आई है और ये तेज़ी का संकेत है पिछले हफ्ते। तो इस हफ्ते भी हमने काफ़ी बढ़िया निचले स्तरों से तेज़ी आते हुए देखी और लगभग ढाई हज़ार रुपये प्रति दस ग्राम के के तेज़ी के साथ इस हफ्ते में एम सी एक्स gold ने क्लोज़ दिया है बावन हज़ार पाँच सौ पचास के करीब। वहीं चांदी ने भी लगभग छियासठ हज़ार से उभर कर मई वादा ने लगभग उनहत्तर हज़ार की क्लोजिंग दी है। तो काफ़ी बढ़िया क्लोजिंग जो है वो देखने मिली है। ऐसा लगता है कि दोनों काउंटर्स में तेज़ी का रुझान जारी रहेगा। वीक के लगभग हाइस के आसपास क्लोजिंग आई है gold की, तो एक एक प्रकार से तेज़ी की संभावना बनी हुई है। चांदी की अगर हम बात करें तो ऐसा लगता है कि सत्तर हज़ार दो सौ से इकहत्तर हज़ार पाँच सौ के लक्ष्य हमें देखने मिलेंगे। वहीं gold में तिरपन हज़ार तीन सौ का एक पहला लक्ष्य होगा और उसके बाद लगभग चौवन हज़ार दो सौ तक के लेवल हमें देखने मिल सकते हैं। तो तेज़ी की संभावना है। जो भी डिप आती है इंट्राडे में, यानी 500 से 600 पॉइंट की अगर एक से दो दिन में गिरावट आती है तो वहाँ पर पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि जो सपोर्ट है इमीडिएट तौर पर वो इक्यावन हज़ार सात सौ का है gold में और निचले स्तरों के आसपास लगभग पचास हज़ार आठ सौ का एक सपोर्ट है। वहीं चांदी में जो मेजर सपोर्ट है वो सिक्सटी सिक्स फाइव हंड्रेड के और उसके बाद पैंसठ हज़ार के मेजर सपोर्ट हैं। वहीं अगर रुक करें कच्चे तेल की तरफ तो रिकॉर्ड हाई स्तर हमने एम सिक्स पर बनते हुए देखे। इसके पहले 2013 में 7,800 के करीब के हाइस थे और उसके बाद हमने देखा है कि लगभग 8,820 के करीब के स्तर हायर साइड में हमने देखे। हालांकि जो क्लोज था वो 8,580 का देने में कामयाब हुई है प्राइजेस। उठापटक बहुत बड़ी रहेगी, लेकिन इससे हमें धोखा नहीं खाना चाहिए कि ये एक मंदी का मार्केट है। ऊपरी स्तरों से जब एक टारगेट ख़त्म होता है तो स्वाभाविक है कि मुनाफा वसूली का दौर देखने मिलता है। आ, एक कंसोलिडेशन ज़रूर देखने मिल सकती है जहां पर दाम जो है 8,800 से लेकर 8,200 के बीच कंसोलिडेट कर सकते हैं या एक दायरे में कारोबार कर सकते हैं, लेकिन जो ओवरऑल रुख रहेगा वो तेज़ी का बना रहेगा जब तक एटलीस्ट 7,900 का जो स्तर है वो होल्ड कर रही हैं प्राइजेस। 7,900 के नीचे यदि प्राइजेस सस्टेन करती हैं तो 7,500 तक की करेक्शन आ सकती है, लेकिन फिर भी जो फॉल रहेगा वो एक करेक्शन रहेगा। बहुत बड़ी गिरावट या टॉप आउट होना आ, मैं कहूँगा अभी भी जल्दी है बोलना। हालांकि हम अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में लगभग 11 सालों के ऊंचाई पे ट्रेड कर रहे हैं। आ, जो ब्रेंट क्रूड है वो 120 डॉलर के करीब और डब्ल्यू टी I crude लगभग 118 डॉलर के करीब की हाइस बना चुका है, लेकिन उसके बाद भी जो वीकली क्लोज आया है वो ऊंचाइयों के आसपास ही आया है। वहीं नेचुरल गैस में हमने निचले स्तरों से बाइंग देखी है, ऊपरी स्तरों से गिरावट देखने मिल रही थी जब तक तीन सौ पचहत्तर के नीचे प्राइजेस थी। 330 हमने दो या तीन बार टेस्ट होते हुए देखा, आ, लेकिन उसके बाद तेज़ी का एक रुझान पकड़ा है कि जिस तरह से चीज़ें थोड़ी एस्केलेट हुई हैं, जैसे मैंने बताया आ, कुछ देर पहले, तो उसके साथ साथ हमने नेचुरल गैस में भी तेज़ी का एक रुझान देखा है और ऊपरी स्तरों के आसपास ऐसा लगता है 390 से 403 तक के स्तर हमें देखने मिलेंगे। तो शुरुआती दिनों में हमें अगले हफ्ते की तेज़ी देखने मिल सकती है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा एक कॉशन जताना ज़रूरी है। कच्चा तेल जो है वो ज़्यादा तेज़ लग रहा है, हो सकता है नेचुरल गैस में जो तेज़ी हो ज़्यादा टिकाऊ नहीं हो, लेकिन फ़िलहाल तेज़ी का एक रुझान है। निचले स्तरों में तीन सौ पैंसठ का एक सपोर्ट है और उसके बाद तीन सौ बावन का एक स्ट्रॉन्ग शॉर्ट टर्म सपोर्ट नज़र आ रहा है।
वहीं basemetals में हमने रिकॉर्ड तोड़ तेज़ी आते हुए देखी है। कॉपर जो है वो ऑल टाइम हाइस पे क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ है, यानी अगर हाइज आठ सौ तिरालीस के थे तो 840 के करीब की क्लोजिंग आई है, तो बहुत ही बढ़िया क्लोजिंग है। और यही आशंका हमने पिछले हफ्ते जताई थी कि यदि 812 के ऊपर प्राइसेस निकलती हैं तो काफ़ी बड़ी तेज़ी आ सकती है। इतनी बड़ी तेज़ी आने के बाद भी हो सकता है कि ये तेज़ी की सिर्फ शुरुआत ही हो, क्योंकि basemetals का जैसे मैंने बताया कि रशिया जो है एक बड़ा सप्लायर है और सैंक्शंस के वजह से हो सकता है कि उसकी सप्लाई जो है वो कम हो जाए। और पहले जो मार्केट है वो टाइट है कॉपर का। हमने कोविड पेंडेमिक के वजह से सप्लाई डिसरप्शन आते हुए देखा था, जहां पर दाम ऑलरेडी 800 के करीब पहुंच चुके थे और पिछले 10 महीनों से 800 और 680 के बीच कंसोलिडेट कर रहे थे। लेकिन ये जो नया एक संकट आया है यूरोप पर, उस संकट ने जो दाम है उसे और तेज़ी की तरफ बढ़ा दिया है, क्योंकि सप्लाई की और कटौती होने की पॉसिबिलिटी बनी हुई है। कॉपर में अगर हम बात करें तो 805 से 810 का एक मेजर सपोर्ट बन चुका है अभी, क्योंकि पहले के ब्रेकआउट वहीं थे। टेक्निकली अपसाइड में इमीडिएट तौर पर 855 और उसके बाद 878 तक के लेवल देख सकते हैं। हालांकि इतना बता दूं कि ये जो ब्रेकआउट है ये लॉन्गर टर्म बेसिस 920 तक के भी इंडिकेशन दे रहा है कॉपर में, तो काफ़ी लंबी तेज़ी हमें दिखाई दे सकती है। वहीं जिंक में भी हमने काफ़ी बढ़िया तेज़ी आते हुए देखी। जो पिछला रिकॉर्ड स्तर था 318 से 20 का, वो हमने आराम से निकलते हुए देखा है और लगभग 335 की ऊंचाई पे क्लोज दिया है। ऐसा लगता है कि ये जो रैली है ये इमीडिएट तौर पर 342 तक एक्सटेंड हो सकती है और उसके बाद पॉसिबल है कि तीन सौ बावन तक भी एक्सटेंड हो जाए। जो सपोर्ट है वो 322 और उसके नीचे जो मेजर सपोर्ट है वो 312 के करीब दिखाई दे सकता है। यानी जो भी मेजर डिप आती है वहाँ पर स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ काम करते हुए तेज़ी करना सही रहेगा। आ, आ, निकल में हमने देखा यहाँ पर भी बढ़िया तेज़ी आई है। इनफैक्ट एक ही दिन में हमने देखा या दो ही दिनों में हमने देखा कि जो दायरा था वो लगभग दो हज़ार से शिफ्ट होकर 2220 तक चला गया। और पिछला पूरा हफ्ते की अगर हम बात करें आ, या उससे भी पीछे देखें तो 25 फरवरी को 1830 के भाव देखे गए थे और 10 दिनों के अंदर अंदर हमने जो रैली है उसे लगभग चार सौ रुपये प्रति किलो बढ़ते हुए देखा है, जो परसेंटेज टर्म्स में लगभग 30% की बढ़ोतरी है पिछले 10 दिनों में। तो काफ़ी बड़ी रैली देखी गई है और एक बुल रन में फ़िलहाल कमोडिटी दिख रही है। करेक्शंस काफ़ी लोगों को डाउट होगा कि क्या ओवरबॉट नहीं है टेक्निकली या करेक्शन आना ज़रूरी नहीं है। देखिए, करेक्शंस डेफिनेटली आती हैं, लेकिन वो वॉलेटाइल वे में आती हैं। जैसे हमने देखा है कि 2100 से गिरकर या 2190 से गिरकर 2120 तक की करेक्शन इंट्राडे में देखने मिली। उसके बाद लेकिन दोबारा जो प्राइस है वो 2200 के ऊपर चली गई। तो शार्प फॉल आएंगे, लेकिन उसके बाद जो रैली होगी वो और बड़ी हो सकती है। वहीं एल्यूमिनियम में भी हमने देखा कि तेज़ी काफ़ी शानदार देखने मिली है और जो प्राइसेस हैं वो नई ऊंचाइयां छू चुकी हैं। आने वाले दिनों में 316 से 318 तक के लेवल देखने मिलेंगे। आ, उसके बाद एक मुनाफा वसूली आ सकती है, लेकिन ऐसा लगता है कि 290 के ऊपर जब तक दाम रहेंगे तब तक तेज़ी का रुझान रहेगा और पोजिशनल बेसिस पे लगभग 335 तक के दाम देखने मिल सकते हैं। तो ये था एक जायज़ा कि नॉन एग्री कमोडिटीज़ में आ, आने वाले कुछ दिनों में क्या रुझान देखने मिलेगा। धन्यवाद।